Brought to you by Itel Series.
England series के बाद जो सवाल भारतीय क्रिकेट में बहुत हो रहे थे कि अगली जनरेशन कहां से आएगी, आगे के खिलाड़ी कहां से आए थे, नतीजे के साथ साथ वो जवाब भी मिले। उनमें से एक ऐसा खिलाड़ी, एक ऐसा नाम जिसकी कई साल से हम बात कर रहे थे, यार ये टेस्ट क्रिकेट कब खेलेगा, क्या इसे टेस्ट क्रिकेट मिलेगी कि नहीं मिलेगी, वो थे SARFARAZ. SARFARAZ को टेस्ट क्रिकेट मिली और जैसे कहते हैं ना fish to water, test cricket में इन्होंने जाके ऐसे खेला, यार ये तो घर की खेती है, घर की खेती जैसे खेला आपने। जबकि सबसे मुश्किल चीज शायद ये होती है SARFARAZ की आप डोमेस्टिक से जब इंटरनेशनल क्रिकेट जाओ तो कहते हैं वो सफर जो है 24 दिन का, 24 रात का या 24 घंटे का या 24 मिनट का, वो तय करना बड़ा मुश्किल होता है।
जी बिल्कुल, मतलब मैंने जब बैटिंग में करने को गया था तो इनिशियली तीन बॉल मुझे थोड़ा सा अजीब लगा, बट बाद में जैसे ही मैंने पहला बॉल खेला, छोड़ा, उसके बाद तीन रन का एक शॉट खेला, उसके बाद मुझे ऐसा लगा कि मैं रणजी ट्रॉफी का मैच खेला हूँ, क्योंकि पिछले तीन चार साल से यही रूटीन हो खेलते हुए आ रहा हूँ, मैं मैचेस खेलते हुए आ रहा था, तो दिमाग में ये नहीं चल रहा था कि इंटरनेशनल मैच है, दिमाग में यही चीज़ें चल रही थी कि हाँ ये फील्डर है, ये बॉलर है, यहाँ से खेलना है, ऐसे ही चल रहा था।
नहीं, लेकिन इतना आसान तो हर किसी के लिए होता नहीं, क्योंकि टेस्ट क्रिकेट तो बहुत से लोग खेले हैं। तीन गेंद वाकई में दिख भी रहा था, हम टेलीविजन पर भी देख रहे थे, तो तीन गेंदे लग रहा था कि वो होता है ना सांस आपका ऊपर चले जाता है, लेकिन क्या इतनी जल्दी ट्रांजिशन हो जाता है?
क्योंकि मैं वो जोन में रहता हूँ। मतलब देखिए मेरे घर का ऐसा है, मेरे अब्बू जो है वो दिन रात, एक बार आपकी सुबह आंख खुल गई उसके बाद से सोने तक, खाना भी तो छोड़ दो, सोने तक आपकी कोचिंग चलते रहती है, तो मेंटली हम इतना स्ट्रांग हो जाते हैं कि हमारे लिए वो चीज़ मतलब खाने जैसे हो गई कि हाँ भाई उठो खा लो ऐसा करके।
नहीं, लेकिन बड़ा इमोशनल मोमेंट भी था। आ, मेरी एक दिन पहले उनसे बात हुई थी, उन्होंने कहा मेरी तबीयत खराब है, शायद मैं नहीं जाऊंगा, बट वो वहां गए सूर्य के कहने पे, और सुबह जब आपने कैप उनको दी और उनकी आंखों से बड़े आंसू निकले यार, इमोशनल मोमेंट तो होता ही है।
जी बिल्कुल, क्योंकि वो एक बार मुझे अच्छे से याद है कि मेरे अब्बू का एक्सीडेंट हो गया था, उनका शोल्डर खुल गया था, बहुत टाइम, बहुत ज़माने पहले की बात है, मेरे ख्याल से एक दस साल पहले की बात है। तो जब वो उनको इंजेक्शन दिया गया था, वो बेहोश होकर वापस जब होश में आ रहे थे, तो वो जब होश में पूरे नहीं आए थे, उनके मुंह से सिर्फ एक ही चीज़ निकलती थी कि मेरा बेटा INDIA खेलेगा, क्या SARFARAZ INDIA खेलेगा, SARFARAZ SARFARAZ सिलेक्ट हुआ कि नहीं हुआ। ये करीब दस साल पहले की बात है मेरे ख्याल से, जब उनका एक्सीडेंट हुआ था। तो तभी से मेरा भी सपना यही था कि मैं INDIA के लिए खेलूं। उनका खुद का सपना था कि वो INDIA के लिए खेले, बट कुछ चीज़ों की वजह से वो नहीं खेल पाए। तो उन्होंने मेरे पे भरोसा रखा, मुझे मेहनत कराया कि ये ये मेरा बेटा मेरा सपना पूरा करेगा। तो मैंने भी जब INDIA खेला तो जो छः साल का जब मैं था क्रिकेट चालू किया, छः साल की उम्र से आज मैं छब्बीस साल का हो गया हूँ, तो ऐसा लगा कि मैं जब INDIA खेल जाऊंगा तो बीस साल का बोझ मेरे पे से उतर जाएगा जो अब्बू ने मेरे ऊपर रखा है।
यार। लेकिन एक बात है, जब आपका वो 50 हुआ, वो सेलिब्रेशन हुई, तो हम सब ने कहा यार बॉम्बे स्कूल ऑफ बैट्समैनशिप है, ये पहले टेस्ट मैच में 100 तो आ ही रहा है, वो रन आउट तो चुभा होगा।
देखिए सबके मतलब ज़्यादातर देखा जाए जिन जिन्होंने सौ किया है उन्होंने अच्छा किया है आगे चल के, और ऐसा नहीं है कि जिसने नहीं किया वो खराब करेगा। ये क्रिकेट है, जो जिस दिन अच्छा करते जाएगा उसका नाम बनते जाएगा, उसका काम बनते जाएगा। तो यही है कि देखिए ये पार्ट ऑफ द गेम है, रन आउट हो जाता है, कोई जानबूझ के करता नहीं है। बट ये था कि हाँ सपना था कि डेब्यू में सौ करना था। बहुत लोगों ने बोला तू डेब्यू पे सौ करेगा, तू डेब्यू पे सौ करेगा। जब वो स्टंप पे बॉल लगी ना, ऐसा लगा कि दिल पे बॉल लग गई रन आउट के टाइम। लेकिन फिर भी ठीक हुआ, जो होता है अच्छे के लिए होता है। हम सेकंड इनिंग में मैंने देखा जाए तो उस मैच में मैंने दोनों इनिंग मिला के सेकंड इनिंग वापस सिक्सटी एट नॉट आउट बनाए, तो सौ तो बनी गया एवरेज।
नहीं, सही बात है। और तकरीबन इसी तरह का सुनील गावस्कर साहब का भी आगाज हुआ था टेस्ट क्रिकेट में, उनकी भी दोनों पारियां इसी तरह की थी।
जी बिल्कुल, मैं तो उनका फैन, फैन रहता हूँ बचपन से। जब अब्बू यूट्यूब पे भी या कई मैच पुरानी चलती होती थी तो गावस्कर सर का मैं वीडियो देखता था, जितने भी पुराने बैट्समैन, सचिन सर का वीडियो देखता था मैं। मतलब दिन रात अगर हम घर पे आ गए तो टीवी पे मैच लग गए, ये बॉल ऐसा वो बॉल ऐसा। हालांकि मार भी बहुत पड़ी है, कभी स्वीप शॉट खेलने पे आड़ा क्यों मार दिया, हालांकि रन स्वीप में भी आ
अब तो वो कहते होंगे इन शॉटों को और परफेक्ट करो।
नहीं, ये कहते हैं शॉट सिलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। बीच में मैं भी हिमाचल में ऐसी मैच खत्म होने के बाद वहाँ पर गावस्कर सर जा रहे थे, तो मैंने उनसे पूछा था क्या इम्प्रूव कर सकता हूँ, तो मैं मुझे यही बोले शॉट सिलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होती है वगैरह वगैरह चीज़। तो मुझे काफ़ी सारी चीज़ें गावस्कर सर से भी सीखने मिली थी।
SARFARAZ, रनों की भूख तो आप में थी, अब वो भूख हमें एक लेवल तक पहले दिखी, उसके बाद ये टेस्ट क्रिकेट में दिखी। और रनों की भूख कहां से आई? बिकॉज देखिए, हर कोई, जैसे आपने कहा, उम्र होती है, आप INDIA खेलना चाहते हो, बट जब आपको INDIA नहीं मिल रहा था, क्या उस वक्त आप विचलित हो रहे थे, इम्पेशेंट हो रहे थे? क्या आपको लग रहा था कि यार मैंने तो सब कुछ किया है बट मुझे मिल नहीं रहा?
देखिए इंसान परेशान होता है, मतलब रात कई रात हो जाती थी जैसे नींद नहीं आती थी कि मैं कब INDIA के लिए खेलूंगा। लेकिन मैं एक चीज़ बोलूं, जो होता है ना अच्छे के लिए होता है। हमारे घर में अक्सर ये वर्ड यूज होता है, जो होता है अच्छे लिए। शायद मैं दो साल पहले आ जाता, शायद मैं वैसा नहीं खेल पाता, या जो मैं ये जो जैसा आपने मुझे बोला कि यार तुम बैटिंग करने जब आए तुमको ऐसा लग रहा था घर की खेती है, तो वो चीज़ शायद और दो साल मैंने वहां पर डोमेस्टिक में खेला, और डोमेस्टिक में खेलने के बाद मुझे वो सब चीज़ मिली, कॉन्फिडेंस मिला, चलो भाई घर की खेती है, बिंदास खेलो। तो जो होता है अच्छे के लिए होता है, जब जाके तब सवेरा सर, बस खेल लिया, अब वही सपना था खेलना।
अच्छा, मैं आप लोगों को बताऊं, 2013 की बात है, SARFARAZ नहीं थे, इनके छोटे भाई मुशीर और इनके पिताजी नौशाद भाई, वो यहाँ पर आए थे। एक एग्जीबिशन मैच था और मैं मीडिया की तरफ से खेल रहा था, युवराज सिंह भी थे और आपको याद होगा आपके भाई आई थिंक 9 साल के होंगे तब वो, तो उन्होंने युवराज को आउट भी किया था। क्या आपको उस किस्से का मालूम?
जी बिल्कुल, अब्बू यहाँ पर मेरठ में कहीं घूम रहे थे, तब आपसे उनकी बात हुई थी। मुशीर, अब्बू ने मुझे बोले थे कि मुशीर युवराज, युवराज सिंह के सामने मैच खेलना है, और मुशीर बहुत छोटा था तभी। उस समय जब मुशीर को कोई फ्रेंडली मैच भी खिलाते थे तो उसके फॉलो थ्रू पे हम फॉलो थ्रू पे अब्बू खड़े रहते थे ताकि उसको कोई रिटर्न शॉट मारे तो मैं पकड़ लूं। तो अच्छे से पता है मुझे कि आप उसमें कैप्टन थे, आपने मुशीर को पहला ओवर डलवाया और उसके बाद फिर बोला कि तू रुक जा, मैं अभी यूवी पा जब आएंगे बैटिंग करने तब तुझ, तुझे डलवाऊंगा। तब उसने डाला, यूवी भाई ने उनको छक्का भी मारा, चौका भी मारा, फिर मुशीर ने आउट भी किया। तो चीजें याद रहती है।
नहीं, और उस दौरान ना हमने एक कहानी भी की थी, खानदान उसका नाम था, खानदान। और आपके घर की छत पर आपके पिताजी आपको और मुशीर को सारा सारा दिन और सारी सारी रात प्रैक्टिस भी कराते।
जी, कोविड का टाइम था, लॉकडाउन का टाइम था, किधर आप बाहर नहीं जा सकते थे। मेरे अब्बू का यही था कि आपके हाथ पैर है ना, आपके हाथ पैर में जंग नहीं लगना चाहिए, जैसे कि लोखंड में जंग लग जाए तो कुछ काम का नहीं रहता। तो वो यही बोलते थे कि मैं तुम लोगों के हाथ पैर में जंग लगने नहीं दूंगा, मैं तुम लोगों के हाथ पैर को रोज धार करते रहूंगा ताकि जब भी अपॉर्चुनिटी आए तो एक ही बार में झाड़ काट दो।
और मुशीर जो है अब India अंडर 19 खेल के आए हैं और रणजी ट्रॉफी में आपने देखा होगा उन्होंने क्वार्टर फाइनल में 200 बनाया है और फाइनल में उन्होंने 100 भी बनाया है। तो मतलब हो सकता है दोनों भाई एक साथ हिंदुस्तान के लिए खेल रहे हैं।
जी बिल्कुल, आ, मेरे अब्बू अम्मी का भी यही सपना है कि हम दोनों साथ में खेले। देखिए बीच में एक मुशीर ने रणजी ट्रॉफी डेब्यू किया था, तो कई बार लाइफ में छोटे छोटे सपने आ, करके ऊपर एक बड़ा सपना बनता है। तो मुशीर और मैंने साथ में रणजी ट्रॉफी मैच खेला, मुशीर डेब्यू किया था, तो वो एक सपना पूरा हुआ। उम्मीद करता हूँ कि आगे आने वाले टाइम पे मुशीर और मैं इंशाल्लाह एक दिन India के लिए खेलेंगे।
अच्छा, एक और सोशल मीडिया पे बड़ी तस्वीर वायरल हो रही है जिसमें आप भी हैं, वो गार्डन में घूमने वाले बंदों में से।
नहीं, एक्चुअली मैं नहीं था वो गार्डन में घूमने वाले, साथ वाले वही है, वही है।
साथ वाले
मैं तो भागते रहता हूँ क्योंकि
गार्डन में तो वही खड़ा रहता हूँ।
<laughs> नहीं देखिए ऐसा है, रोहित भाई के साथ भी मुझे खेल के बहुत मजा आया और मैं सीरियसली मतलब मैं बहुत टाइम से क्रिकेट खेल रहा हूँ, नौ दस साल मैंने ipl भी खेला और डोमेस्टिक भी खेल रहा हूँ। मतलब मुझे बहुत मजा आया रोहित भाई के साथ खेल के। ऐसा लगा कि मतलब जब उनको देखता हूँ तो एकदम प्यार सा आता है कि इतने अच्छे बंदे हैं, वो सबको साथ में लेके चलते हैं। जब जब वो टीम में बोलते हैं कुछ, आपने वो मूवी देखी होगी लगान की, आमिर खान कैसे टीम बनाता है, तो उनको देख के मुझे लगान मूवी का याद आता है। बिल्कुल।
डांटते हैं?
देखिए डांटते इतना नहीं है, बस समझाते हर एक जन का बोलने का तर, तरीका। मुझे तो नहीं लगता कि डांटते, क्योंकि मुंबई की लैंग्वेज थोड़ी ऐसी रहती है, हाँ तू तरह से ऐसे बात करते, इसका मतलब ये नहीं कि वो डांटते हैं, वो उनकी स्टाइल है, हम मुंबई वालों की स्टाइल है, हम वैसी बात करते हैं। तो अच्छा टीम को साथ में लेके चलते हैं, बॉन्डिंग अच्छी है, सबको सिखाते हैं। जूनियर सीनियर जैसा फील नहीं आया मुझे मेरे डेब्यू के टाइम पे, ऐसा लगा कि मैं भी बहुत सारे टेस्ट मैच खेल के रखा हूँ, उन्होंने बहुत इज्जत दी।
राहुल द्रविड़ और rohitharma जब सीरीज खत्म हुई, आपको अगर उन्होंने कुछ बात की हो तो वो क्या?
नहीं, अभी तो जैसे जब सीरीज खत्म हो गई तो सबको ही पता है कि ipl है अभी और कोई सपोर्ट स्टाफ का भी दो महीने का छुट्टी है, तो उन्होंने यही बोला कि अपना प्रोसेस फॉलो करते रहना, जैसे India में तो आप अच्छा कर रहे हो, बाहर की विकेट के लिए भी आप लोग सब प्रैक्टिस करके रेडी रहो।
तो आपकी अब तैयारी क्या है, क्योंकि एज ऑफ now आप ipl की टीम में नहीं है?
देखिए सर, मेरा तैयारी यही है कि मैं पहले तो यही सोचूंगा कि मैं ipl की टीम में, ऐसा नहीं है कि नहीं, क्योंकि अपॉर्चुनिटी कभी भी आ सकती है। तो अभी मैं घर जाने के बाद अपनी प्रैक्टिस पूरी करूंगा और अपने आप को एकदम से रेडी रखूंगा, लेकिन रेड बॉल के साथ मैं व्हाइट बॉल को भी लेके चलूंगा।
विराट कोहली के साथ भी खेले हैं उनके ड्रेसिंग रूम में, आज रोहित शर्मा के साथ अब हिंदुस्तान की टीम के लिए खेले हैं। शायद वो भी टाइम आने वाला है जब आप उस भारत की टीम में हो जिसमें रोहित शर्मा भी हो और विराट कोहली भी हो।
जी बिल्कुल, मैं तो विराट भाई के साथ आरसीबी में चार साल मैंने विरा, विराट भाई के साथ भी गुजारे हैं और रोहित भाई के साथ मैं नहीं गुजारा था, उनके साथ ड्रेसिंग रूम शेयर किया।
उनके साथ तो बड़ा वक्त आपने
तो सब एक्सपीरियंस के साथ लाइफ में बहुत मजा आया। हर एक जन से कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है, तो वो सब चीज़ें अपनी लाइफ में लेके आगे बढ़ने की कोशिश है।
स्पोर्ट्स तक देखते हैं?
जी देखता हूँ।
चलो बस इससे बड़ी एंडोर्समेंट नहीं चाहिए थी। <laughs> SARFARAZ, बहुत बहुत शुभकामनाएं न सिर्फ आपको बल्कि आपके पूरे परिवार को यार, जिस तरह से परिवार का सैक्रिफाइस भी रहा है, और उम्मीद करते हैं कि जी यही जनरेशन जो है भारत को एक बार फिर और आगे लेकर जाए। मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब। जानने के लिए हर update, live analysis, special interviews, download कीजिए Sports Tak ऐप।